Hello friends, this is Aman और आज मैं आपके लिए कंपैरिजन वीडियो लेके आया हूं जिसमें मैं आपको बताऊंगा flaxseed oil capsule और flaxseed सिंपल जो रॉ फॉर्म में होते हैं उनमें क्या डिफरेंस है और दोनों में से कौन सा आपके लिए बेटर रहेगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि flax seeds होते क्या हैं, जिनको नहीं पता है उनके लिए मैं बता देता हूं। flax seeds जो हैं omega 3 फैटी एसिड का एक काफ़ी रिच सोर्स माना जाता है और omega 3 फैटी एसिड हमें चाहिए होते हैं अपने हार्ट के लिए, ब्रेन के लिए, एक हेल्दी इम्यून फंक्शन के लिए और साथ ही साथ वेट लॉस के लिए भी काफ़ी अच्छे ये माने जाते हैं। तो सब अब बात करते हैं flax seeds वैसे खाने अच्छे हैं या फिर flax seeds को कैप्सूल फॉर्म में खाना ज़्यादा अच्छा माना जाता है। मैं आपको बता देता हूँ दोनों में से आपके लिए बेटर ऑप्शन कौन सा है। तो सबसे पहले बात करते हैं flax seeds की, सिंपल flax seeds की। तो सिंपल flax seed जो है उसकी खास बात क्या होती है कि इसमें आपको फाइबर भी मिलता है। अगर आप flaxseed capsule लेंगे तो इसमें सिर्फ इनसे निकाला हुआ तेल है, जो flaxseeds में से तेल निकाला जाता है उन तेल के ये कैप्सूल बनाए जाते हैं जिसमें कि आपको सिर्फ तेल मिल रहा है, आपको फाइबर नहीं मिल रहा है। और इसमें आपको फाइबर भी मिलेगा। और फाइबर का फायदा क्या होता है, फाइबर आपकी बॉडी के लिए बहुत अच्छा है। अगर आप वेट लॉस कर रहे हैं खासकर तो अच्छा है ही, इसके अलावा आपके स्टमक के लिए, आपके इंटेस्टाइन के लिए, आंतों के लिए बहुत अच्छा है और बॉयल मूवमेंट के लिए भी बहुत अच्छा है। जिसको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम रहती है उसको फाइबर इंटेक बढ़ाना चाहिए। तो इसमें आपको फाइबर एक्स्ट्रा मिलेगा, ये आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा कैप्सूल्स की बजाय। तो दूसरा फायदा इसका क्या है, सिंपल जो रॉ फॉर्म के flaxseeds हैं ये काफ़ी चीप मिलेंगे आपको। जो इसका प्राइस आपको काफ़ी चीप रेट मिल जाएगा, 200 रुपये में किलो आपको, 1 किलो आपको मिल जाएगा। अगर बात करें तो ये 100 से 150 रुपये में भी वैसे आ जाता है, लेकिन आप बढ़िया क्वालिटी का ऑर्गेनिक flaxseed भी लेंगे तो भी आपको मैक्सिमम 200-250 रुपये के करीब 1 किलो मिल जाएगा। और 1 किलो flaxseed में से कितना ऑयल निकलता है, इसमें जो ऑयल कंटेंट होता है वो होता है 42%, यानी कि अगर आप 1 किलो आप flaxseeds लेके आएंगे तो उसमें 420 ग्राम के आसपास आपको तेल मिल जाएगा। और अगर इसकी बात करें तो ये जो कैप्सूल है ये 500 मिलीग्राम का, 500 mg का एक कैप्सूल है। अगर आप डेली के 3 कैप्सूल भी लेते हैं तो आप 1500 mg लेते हैं। 500 mg के हिसाब से इसमें कितने हैं, 90 कैप्सूल जैसे इसमें हैं, एक कैप्सूल में 500 मिलीग्राम आता है। इसका मतलब आपको 45 ग्राम्स जो है वो flaxseed oil मिल रहा है, 45 ग्राम। 45 ग्राम flaxseed oil के लिए आप कितने पैसे दे रहे हैं, MRP 515, 515 रुपये। 515 रुपये में आप 45 ग्राम ले रहे हैं और यहाँ पर आपको 200-250 रुपये के अंदर 450 ग्राम के आसपास, यानी कि या फिर 400 ग्राम आप कम से कम मान लीजिए 400 ग्राम के आसपास आपको ऑयल मिल जाएगा। और एडिशनली जो फाइबर मिल रहा है वो तो सोने पे सुहागे वाली बात है।
तो मेरा जो एनालिसिस है वो ये कहता है कि flax seeds को सिंपल फॉर्म में खाना बहुत बढ़िया है रादर देन कैप्सूल फॉर्म। अगर आप किसी तरह से इसको लेने में सक्षम नहीं है, आपसे नहीं लिया जाता, सिंपल flax seeds आपसे नहीं खाए जा रहे हैं, तो मैं रिकमेंड करूंगा आपको आप कैप्सूल फॉर्म में भी ले सकते हो। तो सबसे मेन बात है वो मैं आपको सीड कैप्सूल ले रहे हैं या फिर चाहे आप सिंपल रॉ फॉर्म में flax seeds खा रहे हैं, आपको जो सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली बात है वो ये है, आपको इस पर पानी बहुत ज़्यादा पीना पड़ेगा। पानी सफिशिएंट अगर आप नहीं पियेंगे तो ये आपको कॉन्स्टिपेशन दे सकता है, क्योंकि इसकी जो तासीर होती है वो काफ़ी गर्म होती है और गर्म होने की वजह से इसको पानी ज़्यादा चाहिए डाइजेशन के लिए भी, और अगर आप पानी नहीं पियेंगे तो फिर आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बोलना चाहता हूँ, अगर आप इन दोनों सप्लीमेंट को यूज़ कर रहे हैं, सीड्स ले रहे हैं या फिर कैप्सूल ले रहे हैं, तो पानी आप सफिशिएंट पीजिए, उसके बाद आप इसको यूज़ कर सकते हैं। जो डेली रिकमेंडेड डोज है flaxseed सिंपल की, कैप्सूल्स की मैं बात नहीं कर रहा, वो है आप 1 से लेके 2 स्पून तक आप ले सकते हो। 1 स्पून आप सुबह, 1 स्पून शाम को ले सकते हो। ज़्यादा अगर आपको गर्मी करें तो आप 1 स्पून ले लीजिए सिंपल। आप इसको रात में पानी में भिगा कर लेंगे तो आपको गर्मी भी नहीं करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपका कोई और क्वेश्चन है flax seeds के बारे में तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, मैं आपको बता दूंगा। आज इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपके लिए फिर मैं इसी तरह की यूजफुल वीडियो लाता रहूंगा। उसके लिए सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को और वीडियो को भी लाइक कर दीजिए ताकि मुझे और वीडियो बनाने का प्रोत्साहन भी मिल सके। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video. Bye bye.